गनेशाय नमह, श्री शिव पुरान रुद्र सहिता तृतिय खंड़ ध्याय बतीस, मेना का कोप भावन में प्रवेश, भगवान शिव का हिमवान की पास सब्तर्शियों को भेजना तथा हिमवान द्वारा उनका सतकार, सब्तर्शियों तथा अरुंधती का और महर्शी वसि से कहा, गिरिराज, इन वैशनव ब्रहम ननेशिव जी की जो निंदा की है, उसे सुनकर मेरा मन उनकी और से बहुत ही नेवविरक्त हो गया है, शालेश्वर, रुद्र के रूप, शील और नाम सभी कुछ सित हैं, मैं उन्हें अपनी सुलक्षना पुत्री का दापी नहीं दूंगी, यदि आप मेरी बात नहीं मानेगे तो मैंने संदेह मर जाओंगी, अभी इस घर को छोड़ दूंगी अथ्वा विश्खा लंगी, पारवती के गले में फासी लगाकर गहनविन में चली जाओंगी अथ्वा उसे महासागर में डुबो दूंगी, परंतु अपनी समझाने की आग्यादी, शिव जी का आदेश प्राप्तकर भगवान शिव को नमस्कार करके वे दिव्य रिशिया काशमार्ग से उस थान को चल दिये, जहां हिमवान की नगरी थी, उस दिव्य पुरी को देख कर उन सब तर्शियों को बड़ा विस्मय हुआ, वे हिमाचल सुर्य तुल्य तेजस्वी मुनी मेरे पास आ रहे हैं, मुझे प्रयत्न पूर्वा किस समय इनकी पूजा करनी चाहिए, सब को सुक देने वाले हमरे हस्त लोग धन्य हैं, जिनके घर पर ऐसे महात्मा पदारपन किया करते हैं, ब्रमहाजी कहते हैं इसी समय वे मुन्यकाश से उतर कर पृत्वी पर खड़े हो गए, उन्हें सामने देख हिमवान बड़े आदर के साथ आगे बड़े और हाग जोर मुस्तब चुका कर उन सब तर्शियों को प्रनाम करने की पश्चात उन्होंने बड़े सम्मान के साथ उन सब की पूजा की तथा उन्हें आगे करके कहां मेरा ग्रहाश्रम आज धन्य हो गया, यो कहकर उन्हें बैठने के लिए भाक्ति पूर्वकासन ला कर दिया, जब वे आसनों पर बैठ गए तब उनकी आग्या लेकर हिमवान भी बैठे और वहां उन जोतिर में महर्शियों से इस प्रकार बोले, हिमवान उन्हें कहा आज में धन्य हूँ, कृत-कृत्य हूँ, मेरा जीवन सफल हो गया, मैं लोग में बहुत से तीर्थों की भाती दर्शन ये बन गया, क्योंकि आप जैसे विश्नरूपी महात्मा, मेरे घर पधारे हैं, आप लोग पूर्ण काम हैं, हमदीनों के घरों में आपका क्या काम हो अतल तुम ही महात्मा शकर को अपनी कन्या देनी चाहिए, हिमालय, ऐसा करके तुम्हारा जन्म सफल हो जाएगा तथा तुम जगद गुरु के भी गुरु हो जाओगे, इसमें संशय नहीं है मुनिश्वर, सब्तर्शियों का यहवचल सुनकर हिमवान ने दोनों हाथ जोड उनें प्रनाम करके इस प्रकार कहा हिमालय बोले महाभाद सब्तर्शियों, आप लोगों ने जो बात कही है, उसे शिव की इच्छा से मैंने पहले से ही मान रखा था, किन्तु प्रबो इन दिनों एक वैश्णव धर्मी ब्राहमन ने उका भगवान शिव के प्रती प्रसंतापूर्वक बहुत सी उल्टी बाते बताई है, तभी से शिवा की माता का ज्यान व्रश्ट हो गया है, वे अपनी बेटी का विवाहुस योगी रुद्र के साथ नहीं करना चाहती, ब् इक शुकर उपधारी महेश्वर को बेटी देने की मेरी भी अब इच्छा नहीं है, ब्रह्माजी कहते हैं नारद, मुनियू के बीच में बैठे हुए शैलराज शिव की माया से मोहित हो उपरियुक बात कहकर चुप हो रहे, तब उन सभी सबतर्शियों ने शिव की माया की प्रित्वी पर पड़ी हैं, तब उन साध्वी देवी ने बड़ी सावधानी के साथ मधूर एवं हितकर बात कही, अरुंधती बोली साध्वी रानी मेन के, उठो, मैं अरुंधती तुम्हारे घर में आई हूँ तथा द्यालू सबतर्शी भी पधारे हैं, अरुंधती का स वर सुनकर मेन का शीग्र उठ गई और अलिक्ष्मी जैसी तेजस्विनी उन पतिवरता, देवी के चरनों में मस्तक रख कर बोली, मेना ने कहा हो, हम पुन्यजनमा जीवों को आज ये किस पुन्य का फलप्राप्त हुआ है कि हमारे इस घर में जगत स्टरश्टा ब्रमा ज की पुत्रवदू और महर्शी वसिष्ठ की पकनी पधारी हैं। देवी, आप किसलिए आई हैं? यह मुझे बताईए, मैं और मेरी पुत्रियाप की दासी के समान हैं। आप हम पर कृपा कीजिए। मेनका के ऐसा कहने पर साधवियरुंधती ने उनको बहुत अच्ची तरह समझाया बुझाया और उन्हे साथ लेवे प्रसंता पूर्वक उस्थान पर आईं, जहां वे सबतर्शी विद्यमान थे। सबतर्शी गन बादचिक में बड़े निपुन थे। उन सबने भगवान शिव के युगल चर नार्विंदों का स्मरंग करकेशल राज को समझाना आरंव किया। रिशी बोले शैलिंद्र, हमारा शुपकार कवचन सुनो, तुम पार्वती का विवाशिप के साथ कर दो और सनहार करता रुद्र के श्वशुर हो जाओ। शंभू सर्वेश्वर हैं, वे किसी से याचना नहीं करते। स्वयम ब्रमाजी ने तारकासुर के व आर्थना से ही विमहादेर तुम्हारी कन्या का पाने ग्रहन करेंगे तुम्हारी पुत्री ने जब तपस्या की थी, उसमें उसके सामने उन्होंने उससे विवाह की प्रतिग्या कर ली थी। इन्हीं दो कारणों से वियोगिराज शिव विवाह करेंगे। रिशियों की य मैं अत्यांत निर्लिक्त योगी को अपनी बेटी देना नहीं चाहता, आप लोग वेद विधाता ब्रमार जी की पुत्र हैं, अतर अपना निश्चित विचार कहिए, जो पिता काम से, मोह से, भाय से अथवा लोग से किसी अयोग्यवर के हाथ में अपनी कन्यादे देता है, हिमाचल के इस वचन को सुनकर बातचीत करने में निपुन महर्शी वसिष्ठ ने उनसे योग कहा, वसिष्ठ बोले श्यालेश्वर, मेरी बात सुनो, ये सर्वथा तुम्हारे लिए हितकारक, धर्म के नुकुल, सत्य तथा इहलोक और परलोक मेंसुक दायक है, शैल राज लोक तथा वेद में तीन प्रकार के वचन उपलब्ध होते हैं, शास्त्रग्य पुरोष अपनी निर्मल ज्यान रिष्ट से उनसबप्रकार के वचनों को जानता है, एक तो वहवचन है, जो ततकार सुनने में बड़ा सुन्दर प्रियक लगता है, परंतु पीछे वह सत्य वहितकारक सिध्ध होता है, ऐसा वचन बुद्यमान शत्रू ही कहता है, उससे कभी हित नहीं होता, दूसरा वह है, जो आरंग में अच्छा नहीं लगता, उससे सुनकर अप्रसंता ही होती है, परंतु परिनाम में वह सुख देने वाला होता है, इस तरह का वचन कहकर दयाल धर्मशी बांधविजन ही कर्तव्य का बोथ कराता है, तीसरी श्रेनी का वचन वह है जो सुनते ही अमृत के समान मीठा लगता है और सब काल में सुख देने वाला होता है, सत्य ही उसका सार होता है, इसलिए वह हितकारक हुआ करता है, ऐसा वचन सबसे श्रेष्ठ और सब क लिए अभीष्ठ है, शेल राज, इस तरह नीतिशास्त्र में तीन प्रकार के वचन कहे गए है, इन तीनों में से तुम्ही कौन सा वचन अभीष्ठ है, बताओ, मैं तुम्हारे लिए वैसा ही वचन कहूंगा, भगवान शंकर संपूर्ण देवताओं के स्वामी है, उनके पास बाहय संपत्ती नहीं है, इसका कारण यह है कि उनका चितेक मात्रग्यान के महासागर में मद्न रहता है, जो लौकिक बाहय वस्तूओं की क्या इच्छा होगी, ग्रेहस्त, पुरुष, राज्य और संपति से सुशोभेत होने वाले वर को अपनी पुत्री देता है, क् कि किसी दीन दुखी को कण्या देने से पिता कन्यागाती होता है उसे कन्याकेवद्ध का पाप लगता है, कौन जानता है कि भगवान शंकर दुखी है, कुबेर जिनके किन कहें, जो अपनी ब्रूभन की लीला मात्र से संसार की सृष्टी और संहार करने में समर्थ हैं, जि निवस करने वाले ब्रह्मा, शीरसागर में रहने वाले विष्णु तथा क्यलास्वासी हर ये सब शिव की ही विभूतियां हैं। के देवताओं को स्वर्ग की लक्ष्मी प्रदान की थी। देवी शिवा कलपांतर में दक्षपतनी के उदर से जनले सती नाम से प्रसेध हुगी और हर को उन्होंने पति के रूप में प्राप्त किया। तुम्हें महान आनन प्राप्त होगा। शैल लेंद। यदि तुन इच्छा से अपनी बेटी शिवा को शिव के हाथ में नहीं दोगे तो भावी के बल से ही इन दोनों का विवाह हो जाएगा। तात, भगवान शनकर ने तपस्या में लगी हुई पारवती को ऐसा ही वर्दिया है। इश्वर की की हुई प्रतिग्या कभी पलत नहीं सकती। गिरिराज, इश्वर के वश में रहने वाले समस्तसादू पुरुशों की भी प्रतिग्या का संसार में किसी के द्वारा उलंगन होना कथिन है। फिर साक्षात इश्वर की प्रतिग्या के लिए तो कहना ही क्या है। इती श्री शिव पुरान के रुद्र सहिता तृतिय ख अनमा शिवाय, ओनमा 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 शिवाय,